नमस्कार दोस्तों, welcome back to a new video. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप फाइव एडवांस टेक्नोलॉजी जो mahabharat में यूज हुई थी। mahabharat में हमको कई किस्से ऐसे सुनने को मिलते हैं कि जिनको सुनकर हमको लगता है कि ये चमत्कार से कम नहीं है। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे उन्हीं सब चीज़ों की और प्रूफ करेंगे कि वो कोई चमत्कार नहीं था बल्कि एडवांस टेक्नोलॉजी थी उस टाइम की। तो दोस्तों वीडियो में आखिर तक बने रहें। बहुत कम लोगों को पता होगा कि mahabharat में मोटर बोट के सबूत मिलते हैं और यह सबूत मिलते हैं आदि पर्व में। जब लाक्षागृह से पांडव बचकर निकल जाते हैं माता कुंती के साथ तो वो एक नदी के किनारे पर पहुंचते हैं और उसी नदी किनारे विदुर ने एक बोट का इंतजाम कर रखा होता है ताकि वो लोग नदी को पार कर सकें। बताया जाता है कि उस बोट पर एक झंडा लगा हुआ था और एक यंत्र लगा हुआ था और जैसे ही माता कुंती और पांडव उस नाव में बैठते हैं तो भीम को एक लीवर दिखाई देता है। जैसे ही भीम उस लीवर को खींचता है तो नाव में से हल्की हल्की आवाज़ आने लग जाती है और थोड़ी देर में नाव धीरे धीरे करके अपने आप आगे बढ़ने लग जाती है। और दोस्तों इसको आज से रिलेट करें तो आज भी कई मोटर बोट ऐसे ही चलती हैं। तो क्या ये इस बात का सबूत नहीं है कि mahabharat में मोटर बोट्स का भी इस्तेमाल होता था? और जैसे ही भीम ने लीवर को खींचा जो वो आवाज़ आई वो मोटर के स्टार्ट होने की आवाज़ थी जो नाव में लगी हुई थी। और उस समय में मोटर बोट का इस्तेमाल होना सच में एडवांस टेक्नोलॉजी है आज के टाइम में। अब बात करते हैं कि क्या सच में वीआर डिवाइसेज का प्रूफ मिलता है mahabharat में। आज के अकॉर्डिंग समझते हैं कि वर्चुअल रियलिटी होता क्या है। अकॉर्डिंग टू वर्चुअल रियलिटी सारी चीज़ें हमारे सामने हो रही होती हैं, बट आप वहाँ पर फिजिकली प्रेजेंट नहीं होते, आप उन चीज़ों को दूर से देख रहे होते हैं। और आज के समय में ये सब कुछ पॉसिबल हो पाया वीआर डिवाइसेज की वजह से। अब ढूंढते हैं mahabharat में वीआर के सबूत। mahabharat में दिखाया हुआ है कि वेदव्यास संजय को दिव्य दृष्टि देते हैं जिससे वो एक जगह बैठकर पूरे mahabharat का युद्ध देख सके। बल्कि जिस जगह पर संजय ने बैठकर mahabharat का युद्ध देखा था वो जगह रणभूमि से लगभग 80 किलोमीटर दूर थी। जो भी सारी चीज़ें कुरुक्षेत्र के मैदान में होती थी वो सारी चीज़ें संजय धृतराष्ट्र को बताते थे। पर क्या इस बात की पॉसिबिलिटी है कि जिसको हम दिव्य दृष्टि बोल रहे हों वो कोई एडवांस टेक्नोलॉजी हो? संजय बताते हैं कि जब वो ये सारा युद्ध देखते हैं तो उनको लगता है कि वो कुरुक्षेत्र के मैदान में ही मौजूद है, पर उनको कोई देख नहीं पा रहा है, बल्कि वो सबको देख पा रहे हैं। बताया जाता है कि जब भगवान कृष्ण ने गीता का उपदेश दिया वो उपदेश संजय ने भी सुना था। और इस बात से ये चीज़ भी प्रूफ होती है कि संजय एक पर्टिकुलर जगह पर भी फोकस कर सकते थे। तो हो सकता है कि वेद व्यास ने संजय को वीआर डिवाइसेज या ऐसी ही मिलती कोई टेक्नोलॉजी दी हो। दोस्तों अब बात करते हैं एडवांस कुकिंग डिवाइस के बारे में जिसके सबूत मिलते हैं mahabharat में। आप लोगों को वो समय तो याद होगा जब पांडव 12 साल तक जंगल में रहे थे। उस समय भगवान सूर्य युधिष्ठिर को एक एडवांस कुकिंग डिवाइस देते हैं और इस कुकिंग डिवाइस का नाम था अक्षय पात्रा। इस कुकिंग डिवाइस के कुछ स्पेशल फीचर थे, जैसे इसमें जितना चाहे उतना मर्जी खाना बन सकता था और इसको चलाने के लिए आग की भी ज़रूरत नहीं थी, बल्कि ये सोलर पावर या सोलर एनर्जी से चलता था। बताया जाता है कि ये जो एडवांस कुकिंग डिवाइस था ये कॉपर से बना हुआ था और ये बात हम सब जानते हैं कि copper best conductor of heat है। इस बात की पॉसिबिलिटी काफ़ी हाई है कि हमारी यूनिवर्स के अलावा भी कोई यूनिवर्स हो जहाँ पर काफ़ी एडवांस लोग रहते हों और ये उन्हीं लोगों का कोई एडवांस कुकिंग डिवाइस हो और सूर्य भगवान ने वही एक डिवाइस युधिष्ठिर को दिया हो। और इस चीज़ को हम एज अ स्ट्रॉन्ग प्रूफ बोल सकते हैं क्योंकि आज के टाइम में भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो सोलर एनर्जी से चलती हैं और ये डिवाइस भी सोलर एनर्जी से चलता था। और भी ऐसे ना जाने कितने डिवाइसेज और कितने एडवांस मशीन्स होंगी mahabharat में जिसको हमें ढूंढने की ज़रूरत है। महर्षि सुश्रुत के बारे में तो हम सब जानते हैं और इनको फादर ऑफ सर्जरी भी बोला जाता है। और सुश्रुत सर्जरी की प्रैक्टिस आज से 2600 साल पहले करते थे। पर दोस्तों mahabharat में भी सबूत पाए जाते हैं सर्जरी के। जब भीष्म पितामह घायल होकर तीरों के बिस्तर पर लेटे होते हैं तो दुर्योधन उनके इलाज के लिए काफ़ी एक्सपीरियंस और स्किल्ड सर्जन को बुलाता है, पर भीष्म पितामह कोई भी ट्रीटमेंट लेने से मना कर देते हैं। भीष्म पितामह बोलते हैं कि वे एक सच्चे क्षत्रिय की तरह मरना पसंद करेंगे। mahabharat के युद्ध में दोस्तों करोड़ों की संख्या में सैनिक घायल हुए थे और उनके ट्रीटमेंट के लिए कौरव और पांडव दोनों के कैंप्स में काफ़ी स्किलफुल सर्जन मौजूद थे। जब कोई भी सैनिक घायल होकर आता था तो उनको एक प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जाता था इन सर्जन और फिजिशियंस के थ्रू। बताया जाता है कि ये काफ़ी ट्रेंड सर्जन्स थे और ये काफ़ी आसानी से तीरों को बाहर निकाल सकते थे सैनिकों के शरीर से। और ऐसा भी नहीं है दोस्तों कि ये सर्जन एक या दो की संख्या में ही मौजूद थे, काफ़ी संख्या में मौजूद थे, क्योंकि कौरव और पांडव दोनों की तरफ से लाखों की संख्या में सैनिक घायल होते थे, तो उनके ट्रीटमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा सर्जन्स की ज़रूरत थी और वो दोनों तरफ थे, कौरव की तरफ भी और पांडव की तरफ भी। और ये इन बातों का सबूत है कि सर्जरी की प्रैक्टिस भारत में हज़ारों साल पहले से होती आ रही है। अब दोस्तों आखिर में बात करते हैं science behind birth of Kauravas. हमें ये बात तो पता है कि गांधारी ने 101 बच्चों को जन्म दिया था, जिसमें 100 लड़के थे और एक लड़की। पर ह्यूमनली 101 बच्चों को जन्म देना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। और अगर गांधारी एक साल में एक बच्चे को भी जन्म देती तो उनको 101 साल लग जाते सारे कौरव्स पैदा करने में, और ये बात बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। और हम यह बात भी जानते हैं कि सारे कौरव्स ऑलमोस्ट सेम एज के थे, पर इसके पीछे की साइंस यह है कि गांधारी ने 101 बच्चों को जन्म नहीं दिया था, बल्कि उन्होंने अनडेवलप्ड फीटस को जन्म दिया था। फिर उसके बाद ऋषि वेदव्यास ने आके उस फीटस को 101 हिस्सों में डिवाइड कर दिया। और दोस्तों पहले के ऋषि नॉर्मल ऋषि नहीं होते थे। यह बोलना गलत नहीं होगा कि पहले के ऋषि साइंटिस्ट होते थे और उनको साइंस की काफ़ी अच्छी नॉलेज थी। उसके बाद ऋषि वेद व्यास ने उन सारे फीटस को एक अलग सेपरेट इंक्यूबेटर में रख दिया और उन सारे इंक्यूबेटर को एक सर्टेन टेम्परेचर के लिए सेट करा गया काफ़ी लंबे टाइम तक, और उन सारे इंक्यूबेटर्स को एक डार्क प्लेस पर रखा गया था जहाँ पर सनलाइट ना पहुँच पाए। और अगर बोला जाए तो कौरव परफेक्ट एग्जाम्पल है क्लोनिंग का, जहाँ पर आप एक स्टेम सेल से एक नया फीटस बना सकते हो, क्योंकि स्टेम सेल को किसी भी तरह के सेल्स में कन्वर्ट करा जा सकता है। और ये सारी चीज़ें करी गई थी आज से लगभग 5000 साल पहले। हो सकता है दोस्तों ये सारी चीज़ें उस टाइम में काफ़ी नॉर्मल चीज़ें हों और मेरे ख्याल से होंगी भी।
हम इन चीज़ों को एडवांस इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि हमारे लिए यह चीज़ें अभी इंट्रोड्यूस हुई हैं, पर ये सारी चीज़ें काफ़ी हज़ार साल पहले होना काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। पर यह सारी चीज़ें समय के साथ गायब होती रही और आज के समय में ये सारी चीज़ें दोबारा रीडिस्कवर हो रही है। ऐसे ही दोस्तों बहुत सारे प्रूफ हमारे ancient india में जो एडवांस साइंस और एडवांस टेक्नोलॉजी की तरफ इशारा करती है, जो आज के समय में लुप्त हो गई है और हमें उन चीज़ों को ढूंढने की ज़रूरत है। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को Subscribe कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। Bye bye.
आसमान तक शोर मचाए विजय धनुष टंकार, सारे तीर कर्ण के सीधा गिरते सागर पार। ज्ञान का ना ही बल का करता तनिक भी वो घमंड, क्षण भर में कर देता था दुश्मन के वो खंड। रण कौशल में उसके जैसा।